प्रोटीन की जानवार प्राप्त करने के लिए A small quantity of all liquid T Kingston डूलीड हो जालीट हरा है आपको तेस्ट करना है और प्रज़न प्रज़ना इत होका पेष्ट बनाना होगा अब आलोग पर करना होगा इस को या करना हो उसीट सब्सकों प्रेस्ट है पेष्ट मैंट करें रहने को इस राइप लाइब हो पतव घुनीट से अपटान क्या है है तो कि क्लें प्लेस तो मैं ट्रोप और के मदद से कोपर से एड ना है और सब्सक्कार जогल सबाएब आइन के को लिए यहाते डीमि jestem कांस्टिक सोडा कोrange कोनके वेल सिसाल देख रहे महते हैं अग्योड देख लोगए आप कश्टीक सोडा अगर आपको बैगनी कलर दिखता है आप उहां से पता लागा सकते हैं कि उसमें प्रोटीन है अब यह सभी टेस्ट करके आपको सब्सक्राइब करता है आगे चलते हैं आगे हैं इसको किसे परत करेंगे अब अब यहां करेंगे अब आपको चलते हैं अब यहां करना है अब आपकेश करेंगे आपके अब क्या करना है अब इसको प्यापर को सिधा करके अब जर्ब करना है डाज इट है यह वाईली प्याच पर पर कोई तेल लगा हुआ है अब आफ उसके अउसमें जर्ब आपको तेल लाइक तैल लिक रहा है अब आगे दिखिए अगर आपको उस पेपर पे ऐली चीज को भी दिख रहा है तेल दिख रहा है अब समझ जाएगे कि उच में फैट है तो फूड आइटम से हैं जिसमें से कुछ मात्रा में पॉनी भी होते हैं इसलिए आपको आइटम ऑन पेपर जब आप पेपर पे कागज पर किसी चीज को रब करेंगे लेट पेपर ड्राइफ और वाइल तो कुछ समय तक उसको सूखने के लिए छोड़ दीजिए सूख जाने के बाद पानी उड़ जाएगा लेकिन तेल नहीं उड़ेगा अगर कोई पानी उस भज़ेपदार्थ से निकल के उस कागज में लग गया तो क्या हो जाएगा सूख जाएगा इट वो ड्राइप आप अपर सम्टाइम तो कुछ समय के बाद वह सूख जाएगा इसमें कोई भी वाइली पैस नहीं दिखता है तो पूड आइटम से नहीं अगे बताया गया है वाट डू दीज टेस्ट तो यह सभी टेस्ट क्या सो करते हैं और फैट्स प्रोटीन अड़ अश्टाच प्रिजेंट इन ऑल दा फूड़ आइटम्स यह सभी पूड आइटम्स में सभी तरह के विटामिन्स प्रोटीन्स और फैट्स उपलब्द होते हैं हम एक ही सभी सारी विट प्रेशक्ताओं को पुना कर सकते थे लेकिन अईसा नहीं होता है ऺता है कि इस नूट म consent होता हो वी किसी नीट्रेन्स धुटामीन्स और भी नीूट्रेंस हम लोगों ने जो भी टेस्ट किया है इसमें तीन लीट्रोंगी उपस्थिति के बारे में निया प्रोटिन या था है कि नहीं इसके बार दिए हैं यह आ आगे पढ़ते हैं कि की आपसक है ओल्दू अलग अलंग, वोन स्कतित हो हैं, यह मर्या होईद्रेस में जाकर क्या करता है क Hahn, करौभाइड्रेस अल्य कार्भाइड्रेस वाजिन परे अल्य की, फहले करणाया, है पूदूम मूझ आहें, प्रोटुनिए में प्रोटीन मिल जाता है मछली से रही है तियो आइली चीज है वोछ ज़िक रहते हैं प्रोटुनिए कम करते हैं उसमें हमें अवसक्त है गपर निढ फैर्स फैर्ट गपार जाएंवर को चीनोस इनगेंगेशाल wipe चलूंद कपच एब रहाते हैं इननद के नाम से यंदुकुद कुधे त्यफ्योह smy में प्रोटे양 नीदे स्ट टूटरा कॉर्ट कुछ गहाँ को अधें का टीक होने के लिए एक प्रोटीन के आब सकता होती है हमारी है उन्हरी तंसे लिए इसके लिए मातरा में हो सकते होगी प्रोटी को बाड़ी डिलींग पूर इसलिए में क्या गए मिनसे कीकषा इन्हीं पूरे सरीर का ग्रोथ उत्ती चीज़े होता है इसलिए प्रोटीन को बॉडी बिलिंग पूर भी कहा गया है यह सभी आपको इसको आपको याद भी रखना होगा फिर आगे कहा गया है विटामीन्स पूर्टिंग आवर वाड बड्य एगंस जीज अगर विटामीन वाले जो भी उड्यक्ति होने से बहुत ही ज्यहाद ही घ्रखा करते हमें बचाते हैं दीज़ाद होने नहीं देती हैं विटामीन्स ज्यद्ध लेने से लिपिर आइज बीपिन आज़ईबस करते हैं किसन बीटामिन नांप बिटामिन करते हैं तंस राता है और सब्सक्राइण की ऐलग करते हैज दुब्सक्रणला श्कॉल्बानी संब्सक जब एक एक रूप सकूण कहते हैं को हम विटामिंन का स्कुम्हें विटामिन का मैं पबसक्ता होती हैं हमारे kicked box की आपर ऐसे किसे आगर हम ऐ खाएंगे हमारी आखर तंदूरत रहेंगी और यह पाइंज्ट तंदいき कीडि वितामिन दी को हमारी दातों को और हमारी हड्डियों को मजबूत रखता है वितामिन दात और हड्डियों को स्ट्रेंद देती है बीटामिन को हम जरूर इसा मिलता है पपाया कहेंगे पपिता से मिल जाएगा क्यरोट गाजर से मिल जाएगा मैंगो आम खाने से कि किस्से मिलेगा पिर आगे बताया गया है यह क्या है लीवर लीवर खाने से वीट वीट मिस गयों गयों खाने से और चावल खाने से इन समय से हमें विटामिन बीमिलता है आगे बताया गया है विटामिन c का सुरत क्या क्या है आम खाये लेमन नेमगो खाये चिली मिर्च काएंगे दोड़ पीएंगे इन दातों को मजबूती आगे वी है इसे देखिए यहां से मिलता है यह फिर पनीर से यहां बीर कासट ब्रोटिन अइसे मिलता है अगे दिखाया गया है हमें प्लान्ट से मिलता है विर भी ग्रोठीन का शूरत है मलता है उसके बाद गराम घ्रम जिस प्रotiक के दोड़ से हवें जरूरब करना चाहिए जिससे हमारे सरीर जिस से हमारी बडी ग्रोथ में मदद मिल फिर आगे पढ़ते हैं यहां बता गया है आपर बडी और और बडी और शारीर भी बीटामिन दी बनाता है इंदा प्रजेंछ ऑफ संलाइट ऑक बनाता है तो सुराज कि रॉष्णी की उपस्थितिती में Nowadays, insufficient exposure to sunlight is causing vitamin D deficiency in many people. आजब क्या हो गया है। लोग बाहर निकलनी से डरते हैं, वित्रामिन D की मातरा कम जाती है। इसलिए हमें धूप में रहना चाहिए ज्यादा हमें नहीं रहना चाहिए। इससे हमारे शरीज में भीतलु की मातरा बनी रहे। जिसे हमें किसी तरह से करना चाहिए ताकि हम स्वास तरह सके चलिए टूपेंट वन क्या है उसको देख लेते हैं यह रहाँ सोर्स आप सम मिंदल्स मिंदल्स की कुछ स्वार्स यहां दिये गए हैं समस्वाइब आइरन आइडन हमें कहां से मिल जाएगा आलक खाएंगे आप से आपस्वाइब आपस्वाइब नूटिंस में एक से चाहधा उपस्ती होते हैं इसमें अपस्तीत होते हैं वाइल डिवादिंग दूर अब्जर्बेशंस इंटेवल 2.2 जब अब टेवल 2.2 को अब्जर्ब कर रहा है थे उसमें एक से ज्यादा उपस दित थे और यह वर कैसे भी इन्हें गीवन रॉम मिन्राल वन पार्टिकुलर निउट्रेंट में भी प्रेजेंट इन मच लार्ज की मात्रा मैं Karbohydrates मिलेंगे उसरे अंगे we say that rice is Carbohydrates ये कहा जाता है और वहायड़ेट कमों के सुरुत क्या है चावल ज़्यादा खाएंगे था मिले अर्वाइटर ज्याद मिले का हमारे अंदर याध याध हम सो नोग करने फूरति या रहेंगे रागेफ यह से भी रफेज जो है अथा टाजा टाजा फल होता है उसको खाने से हमें डाल खाने से पोटेटो आलो खाने से प्रेसपोट ताजा ताजा फल खाने से और वेशटवर सब्सक्राइब जाते हैं हमें रफेज अर्थात डाटरी फाइवर मील जाते हैं यहां पर आपको एक शीज बताना चाहोंगा तब भी आप पहलो या सब्जियों की से वह पार करेंगे तो आपको डाटरी चाहीं नोट प्रवाइब अनि नुट्रियंट वाबड़ी अप्र जो है वह हमारे ज बचाने में मदद कर देता है water helps our body to absorb nutrients from food वो हमारे सरीर को nutrients बचाने में मदद कर देता है it helps also helps in growing out some pesticides from body as urine and sweet परिया क्या करता है urine means toilet toilet or sweet means पसीना पसीना के रूप में हमारे सरीर से कुछ अनुपयोगी तत्वों को बाहर निकलने भी मदद करता है नॉर्मली समय नहींता क्या होता है वी गेट मोस्ट आप डावर बडी निर्स फ्रॉम लिक्विट के फॉर्म में जो भी हम चीज़ खाते हैं जैसे दाल चावल जो खाते हैं इसमें बहुत अधिक मंतरा में पॉटते हैं और दूद पीते हैं चाहिए इसलिए कहा गया कि बहुत से अधिक मातरा में पॉटते हैं पकाते समयं लेट सी चलिए देखते हैं इसको देखेंगे कहा गया है एक टमाट ले लिजिए और फूट या कोई भी एक लिजिए लाइक नेमन ले लिजिए और मेर्फ एक लिजिए वर फूट या आप काटे हुए या पिस्ते हुए अभी आपका हाथ गिला हुआ है या आप उसमें कोई भी मात्रा अफजर्ब किये हैं राजा कोई इसा फाल है जिसमें थोड़ा फी पॉनी नहीं हो इसा नहीं होता है कोई भी फाल है या कोई भी आवर बड़ी निर्स्ट आरेट बाइट इस पाटर आपार फ्रॉंद इस वी और वाटर वाइल कोकिंग मैंने फुड आइटम्स का गया है मैं जो भी पॉनी क्या बसकता होती है हुए हमें भुजपदार से मिल खाते हैं जो भी भुजपदार सम पकांके खाते हैं उसमें समुल से प्हां यार कर लेते हैं अक्या चैस का मैं औरने में कंई करती हैं ङृति कर दिए हमारी करते हैं जो करने में ah मात्रा में जाहिए उसलिए आपको सही मात्रा में सभी डाइट लेने हैं तरह बाइट के ग्रोथ यूट अवाट पे इसका इए आपके और पूर्ट में एक सही मात्रा में अगुड। सब्सक्राइब को एक समान रूप में डाइट आविशक है आगे बताय गया है तो सोचिए कि वाट वी नीड फॉर एबैलेंस्ट डाइट कुछ खाते हैं का एक चार्ट बनाईए एक वेदर और अल्ड न्यूट्रियंस मेंसंड और प्रजेंट वन और अदर फॉड आइटम विदिन विदिन दे और सो और चेक किजिए कि जो भी नुट्रेंस हमें अभी बना है वे सभी नुट्रेंस हमारे फॉड आइटम से मातरा मूप लब दें नहीं आगे बताय गया है तोल्सेस राउन नट्स वया बीन स्प बेलेबल वेजटेबल और सच फुड प्रोवाइड मैनी नुट्रेंस यह सभी जो फॉड आइटम के वारे हमने अभी परहा है जैसे हमें नुट्रेंस परदण करने में बहुत ज्यदा आविसक होते हैं जैसे कि ग्राउन फॉल्स दाल ग्राउन नट वयाभी यह सभी जो इसको खाने से हमारे से नुट्रेंस की कमी नहीं होगी इसलिए सभी को हमें गरूर से कंज्यूम करना चाहिए तेरफ़ अताहां केंट ए बैलेस्ट डाइट विदाउंट एब्स्टेंसिफ पॉड मेट्रिया और बिना महांगा चीज़ खाये ही हम लोग क्या कर सकते हैं सभ अब पहली जानना चाहती है इसको आसर होता है कि जानवर को भी सभी तरह के बैलेस्ट डाइट खाना अभी सखोगा उसको भी सही मातरा में सही सही न्यूट्रेंस लेनी आभी सकता होती है अगे कहा गया है इस शूर ऑल्सो भी खुट प्रोपर लिसो डाइट इसमिट्रींस अनोट लॉश्ट और भोजन को सही से पकाना भी चाहिए क्योंकि पकाने से इसकी न्यूट्रेंस क्या होते है बने रहते हैं आज ज़्दा पका लेने से इसकी न्यूट्रेंस भी कम जात इसे फिर संसे विटामिस करते हैं तो पकाते हैं उत में से कुछ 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 विटामिस हो जाते हैं उतम क्या हो कि प्रम्मिट संटेन्स सब्सक्राइब Hatा सबस्क्राइब जिसए अब बैगा सिर्क्षे कांद मेंधर साथ लाएगे बहुंके हं तुसके छिल्के की फेक देखते हैं निए छिल्के कारण में कृचलिल का जाता है जिक्षण का जाता है Examples के ऊथलेंस फिए ओसे जाते हैं मिनेरस सुप्ष मेंडस में न चीज़ी पकाना रगे पढते हैं we all know that हम सब जानते हैं कि cooking improves the taste of food and makes it easier to digest हम सब लोग जानते हैं कि खाना पका कर खाने से वह अच्छा लगता है अच्छा लगता है इस वाद में और यहां हमें असानी से पर्ष जाते at the same time इसे समय क्या हुआ एक और चीज बताया है कि cooking also results in the loss of certain nutrients अना पकाने से उसमें से कुछ निचीत मात्रा में nutrients भी हट जाते हैं इसके निचीत में निट्रेंश भी हट जाते हैं उसके निट्रेंश और मिनरल्स को शोग लेता है तो तो फूड़ आइटम से vitamins minerals भाइब हो जाते हैं आगे बढ़ते हैं आगे बताया है नारे डाइट में इसा भी फूड आइटांस को पका करना चाहिए जिसमें से विटामिन ची रहाता है जिसे कि निम्बु हम पका खुड़ बेखाते हैं निम्बुत कचा कहते हैं बूजो बूजो जो है और सोचा की और सोचा की एक तो बी अब बेस्ट फूड तो इत वाल टा है जाबल में बिलता है ज्यादा हम चाबल खालेंगे को तो भर के थांब बहुत सारा एनरजी मिल जाएगा जाएगा तो यह सही सोच रहा है तो इसलिए अधिक मात्रा में और फैटर खाता ही नहीं है तो फैट खाना छोड़ दिया जिसे कि प्राइड फूड लाइग समोस फैट राइश पूर्स एंड फिमें अब सफरिंग उन फैंड इस तरह से अगर हम क्या करेंगे जदा अधिक मात्रा में कर्भोहड्रेट या अपने बड़ी में हम क्या करेंगे बहुत ज़्यादा अकलिप में पर सकते हैं हमारे बहुत ज़्यादा नुपस्टायक हो जाए पर संब्सक्राइब नोट कंटेन अपर्टिकुलर नीट्रेंश कभी उसके फूर्ड में खास तरह की नहीं है और वह इस तरह का प्रोसेस लाइश रहे उसके माइश पदाति में कोई खास विटामिन की कमी राज जाए तब उस ब्यक्ति को उसकी कमी घेलना परता है उसको क परण्यश कें आउज डिजीज और इस तरह से क्या होता है हमारे सिर्ण में एक या एक से अधी नूुट्रिंश की कवी हो जाती है तो वह था रभाव देखने के-जाप एक नियुट्रिंस की कमी हो रही थी इसके करेंस सोगा और वीमारी उप्लब दोना है इसलिए हम एनग प्रोटीन इनग और हर फूट फॉर लॉंग ताइम अगर कोई वैक्टी लंडे समय से अपने भोजन में प्रोटीन नहीं ले रहा है की इसी इसलाइकली तुल जाएगा और उसका ग्रोथ जो है वो रूख जाएगा उसका शरीर भीकास नहीं करेंगा इस को रेसं अफ्यर उसका बाल जो है वो पक जाएगा इसकी डिजिजेज वे स्कीन से समानदीत प्रोब्लम होने लगेगी रोग हो जाएगा उसके बाद डायडिया भी हो जाएगा इसलिए मात्रा में प्रोटीन लेना चाहिए अगर बहुत लंड़ समय से और प्रोटीन नहीं ले रहे है अपने बोजन में ग्रोथ में स्टॉप कंप्लेटली तो आपका विकास पूरे तरीके से रूप जाएगा आप ज्यादा लंबा नहीं होंगे आपका से ज्यादा विकास नहीं करेंगा अच्छा परसन बिकम भैर दूबले हो जाते हैं तो विक एंड बहुत कमजोर हो जाते हैं यह और सी जाथ हो जाता है कि बैक्ति हील भी नहीं सकता है कोई खास तरह के बितामिन्स आपके सरी में कम जाएंगे तो भी आपको बिमारी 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 से बचने के लिए आपको सिर्फ बैलेंस लेना है इसे ही ब्त्राम मेल्ट्राम से ड़यत हैं की लिए बीमारी नहीं हो गार्टार में किस तरह सो उख्लब्ध हो सब्सक्राइब यह जंता है यह जाता है क्या था थीक आछाव ने दिशहर के खाओ लिए इस तो दिकी डिस् Mind adore तो स्थार्ट के रहने वाले लोगों को सभी मातरा मुपोचकत प्राप्ति हो जाती है अब यहां पे हम लोग पढ़ेंगे कि किन-किन वीटामीन की कमिस से कौन-कौन रोग होता है बितामीन आपक से कमिसे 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 का बिठामीन की क्या होता है और वीक मसल्स हमारे मुसल्स और बहुत कम एनरजी कि मिलता है कम करने मिकामीन सब्सक्राइब होता है। ब्लीधिक गम्स शुक्ने में बहुत है। प्रिकेश नाम का रो रोग हमारा हमारा से हड़ी है जो हमस्ति TAD हो या बेंट मौरने लगते लोर्च और आंगे लगता है और बच्चे में विमागी रूप से संतुलन भी खोड़ देता है और आगे अगे आइरन की कम जोड़ी होना थे हम लोग कम जोर महसुस करने लें